नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे तेजस फाइटर जेट की, यानी कि जो तेजस एम के वन है एफओसी स्टैंडर्ड का, उसके सातवें वर्जन ने पहली फ्लाइट ली है काफ़ी लंबे समय की डिले के बाद में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों खबर ये आ रही है कि सातवें तेजस एम के वन यानी एस पी ट्वेंटी सेवन ने अपनी पहली फ्लाइट ले ली है और ये दोस्तों कोरोना वायरस की वजह से छः सात महीने डिले जरूर हो गई थी, लेकिन फाइनली दोस्तों इसने पहली उड़ान भरी है, तो ये अच्छी खबर है, यानी कि जल्द ही इसे भी इंडक्ट कर लिया जाएगा। और दोस्तों बताया यह भी जा रहा है कि इसी साल के अंत तक तीन और ऐसे ही तेजस एम के वन को भी इंडियन एयरफोर्स को डिलीवर कर दिया जाएगा। और अगर आगे की प्लानिंग की बात करें तो अगले तीन महीनों में भी दो और तेजस एफओसी स्टैंडर्ड के फाइटर जेट को इंडियन एयरफोर्स को दे दिया जाएगा। यानी कि दोस्तों कहने का मतलब ये है कि कोरोना वायरस की डिले के बाद में इन्होंने सही स्पीड पकड़ लिया और प्रोडक्शन उसी रेट से हो रहा है जिस रेट से होना चाहिए। और दोस्तों बड़ी बात यह है कि जैसे ही इनका प्रोडक्शन पूरा होगा तो उसके बाद तेजस एम के वन है जिनका तिहत्तर की संख्या में ऑर्डर दिया जा चुका है, उसके ऊपर काम शुरू होगा। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि पहले ट्रेनर जेट बनाए जाएंगे, जिसमें से चार तेजस फाइटर जेट ट्रेनर वो होंगे जो इन आईओसी और एफओसी लेवल के चालीस तेजस के साथ में ऑर्डर दिया गया था। और इसके अलावा दोस्तों जो पांच छह और तेजस एफओसी स्टैंडर्ड के रह जाएंगे उन्हें भी दोस्तों अगले साल के अंदर कंप्लीट डिलीवर कर दिया जाएगा। और साथ ही दोस्तों एचएएल चीफ ने यह भी बताया था कि जो तेजस का प्रोटोटाइप होगा यानी M K one A fighter jet का प्रोटोटाइप होगा, वो भी अगले साल मार्च 2022 तक अपनी फ्लाइट ले लेगा, यानी कि पहली उड़ान भर देगा। तो साथ ही साथ दोस्तों टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन और अन्य टेस्ट भी तेजस एम के वन ए के लिए उसी हिसाब से शुरू हो जाएंगे। और इसके अलावा दोस्तों एचएएल के चीफ आर माधवन ने यह भी कहा था कि हम तेजस एम के वन ए के लिए फ्लाइंग टेस्ट बेड या फिर प्रोटोटाइप की बात करें तो ऐसे दो प्रोटोटाइप बनाएंगे, यानी कि अब एक की जगह दो प्रोटोटाइप बनाए जाएंगे। और साथ ही दोस्तों इनकी सारी टेस्टिंग के बाद में अगर हम कहें कि पहला तेजस एम के वन ए कब डिलीवर किया जाएगा तो इसकी संभावना 2024 के शुरुआत के अंदर लगाई जा रही है। ऐसे में दोस्तों काम सही से चल रहा है तेजस फाइटर जेट का और थोड़े समय के अंदर तेजस एम के वन ए का काम भी शुरू हो जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।